पुतिन में अपनी फौस उतार दी, फ्रांस के राश्पती इमेनुल मैक्रो ने हालांकी इस कदम की पुस्टी नहीं की है, लेकिन इससे इनकार भी नहीं किया है पुतिन का केमिकल वार शुरू पुतिन का एक्शन देख बौखलाया अमेरिका और फ्रांस फ्रांस ने पहली बार योक्रेन में उतारी अपनी फौच रूस योक्रेन युद का सबसे भयावाका योक्रेन कितना हारा, कितना बचाया रूस ने कितना जीता, कितना कबजा किया और सबसे बड़ा सवाल कि आज दो साल बाद कहां पहुचा है रूस योक्रेन युद क्योंकि कहा जा रहा है कि फ्रांस ने योक्रेन में अपनी फौज उतार दी है फ्रांस के राश्वपती एमान्वाल मैक्रो ने हालाकि इस कदम की पुष्टी नहीं की है लेकिन इससे इंकार भी नहीं किया है कि फ्रांस की फॉज योक्रेन भीजी गई है लेकिन डीटेल आपको आगे दिखाएंगे अभी देखिए रूस का वो दावाद जिसके मुताबिक रूस की सेना ने सिर्फ इस साल यानि दो हजार चौवीस में योक्रेन के पाँच सो सेटालीस वर किलोमेटर जमीन पर कबजा कद लिया है शेखिए आश्टाइडक अपका अपको आपाद किसी आए लवाद की सथालीस पारो बहुद की बाहां उला है रूस के कबजे के दावे में कितना दम है ये बता पाना मुश्किल है लेकिन योकरेन पर जिस तरह से रूस कहर बनकर तूट रहा है उससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि योकरेन में किस तरह का जलजला पैदा हुआ है रूस का दावा है कि हमले के कारण योक्रेन की फौज लगातार पीछे हट रही है लेकिन योक्रेन इस दावे को सिरे से खारिज कर रहा है अनाकि इस दथी को बहुत गौर से समझने की जरूरत है कि रूस ने योक्रेन में सेना भेजने के 7 महीने बाद यानि सेतंबर 2022 में 4 योक्रेनी क्षित्रों दौनेस, खेरसोर, लोहांस्क और जपोरेजिया पर नियंतरन कर लिया था इस वक्त रूस का योक्रेन के पूरवी और दक्षिन क्षित्र में 18 प्रतिशत इलाके पर कबजा है रूस युद्ध के पहले दौर में सीमित फोर्स के साथ लड़ा लेकिन दूसरे चरण में उसने प्रहार को और जोरदार कर दिया तीसरे चरण में रूस ने मिसाईलों से योक्रेन को तहस नैस कर दिया और अब चौथे चरण में रूस योक्रेन की ताकत को कुचलने के लिए फुल पावर से लड़ रहा है योक्रेन इस वक्त रक्षात्मक मुत्रा में है लंबे चले युद्ध के कारण उसकी सेना और हत्यार दोनों की प्रहारक्षमता पर असर हो रहा है इसलिए योक्रेन के प्रेसिडेंट जेलन्स की बार बार नैटो ताकतों से मदद की अपील कर रहे है कहा जा रहा है कि मदद की इसी दरकार को देखते हुए फ्रांस ने अपनी फौज योक्रेन में उतार दी है फ्रांस ने आधिकारिक तोर पर पहली बार योक्रेन में अपनी सेना भेजी है फ्रांसेसी सैनिकों के शुरुवाती समों में लगबग 100 सैनिकों की टुकड़ी को योक्रेन भीजा गया है सैनिकों को सलाव वायांस्क में योक्रेन की 54-24 मेकेनाइज़ ब्रिगट के समर्थन में तैनात किया गया है एश्या टाइम्स के रिपोर्ट के मताबिक फ्रांस ने जिन सैनिकों को योक्रेन भीजा है वो तीसरी इंफ्रेंटरी रेजिमेंट से है जो फ्रांस की विदेशी सेना यानी लीजन एट्रेंगर की मुक्ष टुकडी है इन सैनिकों का मकसर डॉन बास में रूस की बढ़त को रोपने में योक्रेन की मदद करना है फ्रांसीसी टुकडी में तोप खाने की विशेशर के शामिल है जाहिर है ये तैनाती ऐसे समय में की गई है जब रूस ने योक्रेन में अपना अभियान तेज कर दिया है फ्रांस के राश्रोपती एम्मैनुल मैक रॉप पेशले कई महीनों से योक्रेन में फ्रांसीसी सेना को भेजने की धमकी दे रहे थे हलाकि फ्रांस को नेटो देशों से इस बारे में बहुत समर्तन नहीं मिला है ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका नेटो सेनिकों को योक्रेन में भेजे जाने का विरोध करता है लेकिन सच क्या है क्या बिना अमेरिका की सहमती के नैटो का सदस के देश फ्रांस योक्रेन में अपनी सेना उतार सकता है फ्रांससी सहनिको की योक्रेन भेजनी के बाद यह सवाल खड़ा हो गया है कि क्या योकरेन में फ्रांस ने लाल रेखा को पार कर दिया है रूस के राश्वपती पुतिन लगातार ये धमकी देते रहे हैं कि अगर नैटो की सेनाएं यूकरेन में घुस्ती हैं तो इससे सीधे युद्ध माना जाएगा राश्वपती पुतिन रह रह कर परमाणू ताकत के इस्तेमाल की धमकी भी देते रहे हैं माना जा रहा है कि विदेशी सेनिकों को भेज कर फ्रांस ने एक बचाव भी अपने पास रखा है वो कह सकता है कि भेजे गए लोग फ्रांसी सी नागरिक नहीं है ऐसा क्यों? ये समझना बहुत जरूरी है फ्रांस में यूकरेन में अपनी विदेशी सेना भेजी है मतलब फ्रांस की विदेशी सेना में तैनात सभी अधिकारी और कर्मचारी विदेशी है इसमें सैनिकों को घुमनाम होने की छूट भी होती है इसमें काम करने वाले सैनिक तीन साल की अवधी के लिए सेवा करते हैं विदेशी सेना भीजने का फैसला फ्रांस ने इसलिए किया है क्योंकि विदेशी सेना भीजने पर अधिक घरेलू विरोध का सामना नहीं करना पड़ेगा। फ्रांस के पास विदेश में तैनात करने के लिए बड़ी संख्या में अपने सैनिक नहीं है। फ्रांस की मूल सेना को भेजने के लिए उसे अतिरिक्त भरती करनी होगी। जिसे लेकर मैक्रो के राजनितिक विरोथियों को हमला करने का मौका मिलेगा। फ्रांस के योक्रेन में जमीन पर आने के बाद युद में हालात का बदलना तैह है। लेकिन फ्रांस ने ये कदम क्यों उठाया उसके पीछे वज़ा दी जा रही है कि युद्ध में रूस प्रतिबंधित रासाइनिक हत्यारों का इस्तेमाल कर रहा है ये वो हत्यार है जिसकी काट योक्रेन की सेना के पास नहीं है और रूस को अगर रोकना है तो सिर्फ नैटो कि और से हत्यारों का जखीरा भेजना काफी नहीं है बलकि योक्रेन के सैनिकों के साथ जमीन पर रूस के खिलाफ अभियान छेड़ना होगा अब सवाल है कि रूस कौन सारा सैनिक हत्यार इस्तिमाल कर रहा है ये हत्यार है क्लोरोपिक्रिन क्लोरोपिक्रिन एक केमिकल कंपाउंड है जिसका इस्तिमाल जानलेवा कीट नाशक के रूप में किया जाता है इसके खासियत है कि ये गैस और लिक्विट दोनों ही रूपों में इस्तिमाल हो सकता है इसकी एक छोटी सी वून भी इंसान के लिए जानलेवा हो सकती है गैस विश्व युद्ध के दोरान जहरीली गैस के रूप में किया गया था तब जर्मनी की सेना ने इसे मित्र राश्टों की सेना के खिलाफ इस्तिमाल किया था क्लोरो पिक्रेन का इस्तिमाल युद्ध में करना बैन है रासाइनी खत्यार निशेद जंगठन यानी OPCW ने इसे चोकिंग एजेंट की कैटेगरी में डाल रखा है अमेरिका का आरोप है कि रूस योक्रेन में इसका इस्तिमाल कर रहा है और इसलिए रूस को रोपना बहुत जरूरी है अब सबाल है कि क्लोरोपिक्रिन व्यक्ति पर असर कैसे डालता है विश्य शक्यों का कहना है कि ये शरीर के भीतर जाते ही मुक्ष रूप से श्वसंत अंत्र को प्रभावित करता है इससे नाक, गले और फेफणों में जलन होने लगती है इसके कारण फेफणों की हवा खत्म हो जाती है और आक्सीजन ना मिलने से इंसान का दम घुट जाता है इसके पहले भी रूस पर आरोप लगे हैं कि योक्रेन के खलाफ रासाइनी खत्यारों का इस्तेमाल कर रहा है हाला कि रूस ना तो इसका खंडन करता है और ना ही इसके पुष्टी जाहिर तोर पर पुतिन लंबे चले युद को अब समेट ना चाते हैं क्योंकि योक्रेन की बरवादी के साथ साथ रूस के हित भी प्रभावित हो रहे हैं और नाटो की युद में सीधी एंट्री के बाद ये युद भयावा दिशा में बढ़ता हुआ दिख रहा है दुनिया भर के एक्सपोर्ट मान रहे हैं कि रूस जो की पहले से तय है कि किसी भी कीमत पर पैर पीछे खींचने वाला नहीं है लहाजा जरूरी है कि पोतिन को किसी समान जनक संधी के टेबल पर बिठा कर युद का हल निकाला जाए जो फिल हाल तो कम से कम होता नहीं दिख रहा है मतलब आगे रूस योक्रेन का भीशन युद दिख रहा है